अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आधार के लिए नई नई अपडेट क्या आई है। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, keep your Aadhaar always updated for enhance ease of living. इसी के नीचे छोटे अक्षरों में लिखा हुआ है, please ensure that supporting documents in Aadhaar updated for continued accuracy of demographic information in Aadhaar. और इसी के नीचे जस्ट लिखा हुआ है इंग्लिश में, मैं हिंदी में ट्रांसलेट कर देता हूँ। इसका मतलब ये है कि 10 साल के पहले जितने भी आधार बने हुए हैं उन्हें अपडेट की ज़रूरत है। UIDAI ने रिकमेंड किया है कि इन्हें अपडेट किया जाए। ये UIDAI की तरफ से एक नोटिफिकेशन निकल के आई है जिसमें 10 साल के पहले जो आधार बने हुए हैं उन्हें चेंजिंग के लिए कहा जा रहा है। हालांकि अभी कुछ ऐसा नहीं कहा गया है कि वो बंद हो जाएंगे, तो इस बात से डरने की ज़रूरत नहीं है। बाकी कि आप क्या प्रोसेस करना है वो मैंने इस वीडियो में आपको अच्छे तरीके से समझाया है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। इसके लिए आपको UIDAI की ऑफिशियल वेबसाइट पर यह देखने को मिल जाएगा। ये देखिए, ट्वीट्स भी कर रखा है UIDAI ने। यदि आपका आधार 10 साल पहले बना था और इसे अपडेट नहीं किया गया है तो आपसे अनुरोध किया जाता है कि आप अपनी पहचान के प्रमाण और पते प्रमाण के दस्तावेज़ को अपलोड कर इसे फिर से सत्यापित करें। ऑनलाइन अपलोड करने का शुल्क ट्वेंटी फाइव रुपये और ऑफलाइन के लिए फिफ्टी रुपीज़ है। यानी कि अगर आप ऑनलाइन करते हैं तो पच्चीस रुपये कटेंगे और फिज़िकल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाते हैं तो वहाँ पर पचास रुपये फ़ीस लगेगी। और इसी के साथ में बहुत सारे ट्वीट भी नीचे दी गई हैंगी, जिससे कि आप ट्विटर पर जाकर भी ये चीज़ देख सकते हैं। तो ये कोई डरने वाली चीज़ नहीं है। बाकी इसमें जो है अपडेट के लिए जो नोटिफिकेशन निकल के आई है, जो 10 साल पुराने आधार कार्ड हैं उन्हें एक बार भी अगर शुरू से बीच में अब तक एक बार भी अपडेट नहीं किया गया है तो उसके लिए ये नोटिफिकेशन जारी की है UIDAI की टीम ने। तो इसका प्रोसेस किस तरीके से करना है वो भी मैंने इस वीडियो में आगे बता रखा है, तो चलिए उस वीडियो को भी आपको दिखाते हैं। UIDAI की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे, डाउनलोड आधार पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में लॉगिन पेज पर हम आ जाएंगे। लॉगिन पेज पर आने के बाद में हम अपना यहाँ पर आधार नंबर फिल करेंगे। आधार नंबर फीड करने के बाद में ये जो कैप्चा है, कैप्चा को हम यहाँ फिल करेंगे। फिलअप करने के बाद में कैप्चा को यहाँ सेंड OTP पर क्लिक करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पर कैप्चा डाल देते हैं। कैप्चा डालने के बाद मैं सेंड OTP पर क्लिक किया। यहाँ थोड़ा सा वेट करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पर जो रजिस्टर्ड है उस पर आए एक OTP भेजा जाएगा। जैसे कि हमारे केस में OTP आ चुका है, हम यहाँ इसे फिलअप करते हैं और लॉगिन पर क्लिक करते हैं। लॉगिन करने के बाद में हमारा पोर्टल लॉगिन हो जाएगा और यहाँ पर सबसे नीचे जस्ट आपको दिखाई देगा डॉक्यूमेंट्स अपडेट का, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपको प्रोसीड होगा आगे जो नेक्स्ट है। और यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं इसके बारे में कि इसके बारे में ये proof of identity क्या है, proof of address में जो दो डॉक्यूमेंट्स चाहिए, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ चार्ज है जो कि नॉन रिफंडेबल है। UIDAI की तरफ से कहा गया है ये वापस नहीं होंगे। ट्वेंटी फाइव रुपीज़ जो हैं और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ प्लीज़ वेरीफाई योर डेमोग्राफिक, यहाँ हम अपनी डिटेल देखेंगे और यहाँ कंसेंट देंगे। कंसेंट देने के बाद में नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में हमारे सामने दो आइडे दो आइडेंटी आइडेंटिटी सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा और ऊपर दिखाया गया है कि जो साइज़ होना चाहिए वो दो एम बी का होना चाहिए, J P G, P D F, P N G में होना चाहिए। यहाँ पर हमें please upload proof of identity, यहाँ पर अपलोड करने के लिए कहा गया है proof of identity. यहाँ पर आप PAN card, voter ID card, passport, domicile certificate, E T C बहुत सारे कागज़ हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आप यहाँ लगा सकते हैं। और यहाँ पर आपको आसानी से ही आपके पास में एक न एक प्रूफ मिल जाएगा और आप आसानी से यहाँ पर ढूँढने के बाद में लगा सकते हैं। और इसके ही जस्ट नीचे आपको दिखाई देगा अपलोड डॉक्यूमेंट्स का, यहाँ से आप अपलोड कर सकते हैं। और इसके बाद में आपको proof of address में आना है। Proof of address में आने के बाद में सबसे बेस्ट मुझे आपको यहाँ लगा है वो है M P M L A M L C का ऑप्शन जो है। आप आसानी से इस पर एक यू आई डी आई का फॉर्मेट होता है, उसे आप फिलअप करके किसी भी म्यूनसिपल काउंसिलर से उस पर मोहर लगवा के इसे यहाँ सबमिट कर सकते हैं, क्योंकि ये आसानी से मिल जाता है। दूसरे डॉक्यूमेंट्स को आपको खोजने की ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद में एक प्रोसेस और रह जाता है जो कि पेमेंट्स का होता है। और यहाँ नीचे कंसेंट देने के बाद में जैसे कि हमने यहाँ पर अपना सिलेक्ट कर लिया है, सिलेक्ट करने के बाद में आप नीचे कंसेंट देंगे। कंसेंट देने के बाद में पेमेंट्स के पेज पर चले जाएंगे। पेमेंट्स के पेज पर जाने के बाद में आप पेमेंट्स कर देंगे और उसके कुछ दिनों में ही आपका जो है आधार वेरीफाई हो जाएगा। और वेरीफाई होने के बाद में आपकी टेंशन दूर हो जाएगी। तो इसे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये कोई नई प्रॉब्लम नहीं है। और ये यू आई डी I की तरफ से न्यू नोटिफिकेशन है, ऐसी नोटिफिकेशन आती रहती है। अगर कोई बड़ा इश्यू आता है तो मैं इसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। जब तक के लिए टाटा, गुड बाय।